मौसम से जुड़ी जानकारी और लाइव मौसम खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाकर हर अपडेट पर नजर रखें।
दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत में कपकपा देने वाली ठंड। उत्तर पश्चिम भारत में दो दिन रहेगा घना कोहरा। आपको बता दें, उत्तर प्रदेश में इन दिनों कड़ाके की सर्दी पड़ रही है। कोहरे और शीतलहर के बीच कई जगह हुई बारिश ने लोगों के लिए मुसीबत बढ़ा दी है। सर्दी इतनी है कि घर से बाहर निकलना भी मुश्किल है। सबसे ज्यादा परेशानी खुले में रहने वाले लोगों को हो रही है। मौसम विभाग ने अभी कुछ दिन शीत दिवस यानी कि बहुत ठंडा ज्यादा मौसम रहने का अनुमान जताया है। प्रदेश में आज भी कई जिलों में कोहरे के साथ कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया गया है। ऐसे में लोगों को ठंड से बचने के लिए सलाह दी गई है। मौसम विभाग के मुताबिक 9 जनवरी को प्रदेश में के दक्षिणी हिस्सों में कुछ जगहों पर गरज के साथ बौछारें पड़ने की संभावना है। इसके अलावा आज कई जगहों पर घने से बहुत घने कोहरे की संभावना है। पश्चिमी यूपी में शीत दिवस से गंभीर शीत दिवस और यूपी में अलग अलग स्थानों पर शीत दिवस की संभावना है। आगरा, मथुरा, हाथरस में आज अत्यधिक ठंडा दिन रहने की संभावना चेतावनी दी गई है। इन जिलों में आज अत्यधिक ठंडा दिन मौसम विभाग ने आज हाथरस, आगरा, मथुरा में घने कोहरे के साथ अत्यधिक ठंडा दिन रहने का अनुमान जताया है। इसके अलावा अलीगढ़, एटा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, कन्नौज, औरैया, जालौन, झांसी, ललितपुर, महोबा, हमीरपुर और कानपुर में भी आज कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया गया है। इस जिलों में आज का दिन बेहद ठंडा रहने का अनुमान है। रामपुर, बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, सीतापुर, बहराइच, श्रावस्ती, गोंडा, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, बस्ती, संत कबीरनगर, महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर और देवरी में आज मध्यम से घना कोहरा छाए रहने का अलर्ट है। बिजनौर, मुरादाबाद, भीमनगर, बदायूं, अलीगढ़, एटा, फिरोजाबाद, फर्रुखाबाद, हरदोई, उन्नाव, लखनऊ, बाराबंकी, रायबरेली, फैजाबाद, अमेठी, सुल्तानपुर, प्रतापगढ़, अंबेडकर नगर, आजमगढ़, जौनपुर, वाराणसी, आजमगढ़, मऊ, गाजीपुर, बलिया में आज कोहरा छाया रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक दो दिनों में उत्तर पश्चिम भारत में घने से घना कोहरा जारी रहने और उसके बाद धीरे धीरे कम होने की संभावना है। मौसम विभाग ने बताया कि अगले दो दिनों के दौरान पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली और राजस्थान के कुछ हिस्सों में कोल्ड डे से लेकर सीवियर कोल्ड डे की स्थिति जारी रहने की संभावना है और उसके बाद इसमें उल्लेखनीय कमी आएगी। प्रदेश में जनवरी के पहले हफ्ते से शुरुआती दिनों में मौसम पूरी तरह से साफ रहा है, जबकि मौसम विभाग ने आने वाले दिनों में बारिश या बर्फबारी की संभावना व्यक्त नहीं की है। भले ही राज्य में बारिश और बर्फबारी रिकॉर्ड न की गई हो, लेकिन साल के शुरुआत के साथ ही कोहरे का सितम जरूर देखने को मिला है। मौसम विभाग ने शुक्रवार को भी इसी तरह की चेतावनी जारी कर दी है। मौसम विभाग की माने तो राज्य में उधम सिंह नगर जिले के कई क्षेत्रों में घना कोहरा लोगों के लिए मुसीबत बढ़ा सकता है। मौसम से जुड़ी जानकारी के लिए लाइव मौसम खबरों के लिए यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।